Hyundai Crater, इस गाड़ी का कौन फैन नहीं है, मुझे पता है आप भी इस गाड़ी के बहुत बड़े फैन होगे एंड हो सकता है कि आप मेंसे कुछ लोग इस गाड़ी को खरीदने वाले हो या वह इस गाड़ी को ओन भी कर रहे हो तो इस गाड़ी के बारे में बहुत इंपोर्टन अपडेट आज चुके कि इस गाड़ी का फैसलिफ लॉच्ट होने वाला है अगर आप इंटरस्टे इसके फैसलिफ्ट के बारे में जानने के लिए जिसमें मिलने वाले new design new features के बारे में जानने के लिए तो इस वीडियो को लासक जरूर देखें मैं हुआ अपकर दोस केवी और आपका मेरे चनल पर बहुत-बहुत वेलकम है दोस्तों जैसे कि हमसे भी जानते हैं कि इस गाड़े का जो फेसलिफ्ट है वो इंड़नेशिया में लाँच हो चुका है इस गाड़ी की सेल्स काफी अच्छी है इंडिया में इसमें कोई डाउट नहीं है बट फिर भी चाहता है कि हम किसी से पीछे क्यों रहे हम अपने बैस इंदर क्लास क्वालिटी सब के सामने लेकर आए तो तीन चीजेब पहली कि इस गाड़ी को जो लौंच हो कब होगा दूसरी कि इस गाड़ी में क्या-क्यव मिलेंगे, इंडेर में इसमें अगर में ऑल निव लूप देहने को मिले गा आप जलाएंगे यानि कि on करेंगे तब तो आपको दिखेंगी बट उसकी इलावा वो पता भी नहीं चलेगा आपको कि वो lights हैं भी वहाँ पर क्योंकि वो grill में ही mix match हो जाएंगी जो कि काफी अच्छा लगीगा अगर जलाएंगे तो दिखेंगी नहीं तो वो बिल्कुली black ह हो जाएगी उसके ठीक नीचे हमें डवल प्रोजेक्टेड हैडलाप दिखने को मिलेंगे जो कि पिछली बात से ज्यादा light throw देंगे एंड काफी जादा एक advantage हो जाएगी इसकी visibility को लेकर एंड वहीं पर हमें इसके indicators भी हमें daylight lamps के साथ की देखने को मिलेंगे और उसके साथ सब्सक्राइब इसमें डिचे एडायस रडास safety system भी दिया जाएगा जो कि इसमें updated हमें new designed एडायस safety system देखने को मिलने वाला है उसके साथ गाड़ी के जो front look है और bold के जाएगा new sporty design का carbon fiber से बना हमें bumper भी देखने को मिलेगा जो कि इसकी look को और भी जादा sporty कर देगा अगर मेर की बात करें तो वहां पर भी हमें अडायस इसका camera system भी देखने को मिलेगा इसमें dual radar and camera safety एडायस देखने को मिलने वाला है जो कि double functional हमें देखने को मिलेगा इसकी front की बात अब अगर हम इसके side view की भी बात कर लें तो side view में अगर बात के जो side view में तो as touch में कोई ज़्यादा major difference देने को मिलने वाला नहीं है वही हमें door handles में chrome भी देने को मिलेगी उसके उपर हमें roof rails देने को मिल जाएंगी अगर alloy wheels की बात की जा तो alloy wheels हमें same size के 17 inches के देने को मिलेंगे बटन पर design जो है थोड़ा change किया जाएगा new designs alloy cut wheels हमें देने को मिलेंगे उसके साथ अगर हम बात करें तो इसके जो ORVM है वो हमें auto rotate देने को मिलेंगे उसके नीचे हमें इसका projected logo design देने को मिलेंगे जो कि सिफ top and video में देखने को मिलेगा तो वो भी इसमें देने को मिलेगा उसके साथ सथ हमें इसमें पैनल और भी sunroof तो already offer की ही जाती है वहीं same में देने को मिलेगी आप हम चलते है इसके rear view में rear view की बात की जो है एक change थोड़ा बड़ा देने को मिलने वाला है पता नी शायद वो अच किया जाएगा बीच में से यह जो connection हो अठा दिया जाएगा जिससे की separated tailors हमें इस गाड़ी में देने को मिलेंगे उसके साथ साथ नीचे हमें इसके vertical reflectors देने को मिल जाएगे उसके नीचे हमें fog lamp देने को मिलेगे और वहीं similar हमें new design bumper देने को मिलेगा जो की कास चाहता इस भी होगा आपको जो change कहां मिलेगा चेंज मिलेगा इसके color tone में color tone in a sense की जो इसका material है वैसे तो hard plastic ही देने को मिलेगा single tone और dual tone देने को मिलेगा इसकी जो natural expected engine उसमें बट जो material है जो soft as material है जो piano black finish है वो इसके central जो इंफुनेकर देने को मिलेगे वहां पर soft touch and piano black work देने को मिलेगा Ambience light आपको इस गाड़ी में दी जा रही है जो की काफी अच्छी लगेगी fully new instrument आपको fully digital देने को मिलेगा जो की हमें अलकाजार में भी देने को मिलता है और अगर मैं इसके features की बात करूं तो इसमें हमें जो existing जो इसमें features देने को मिल रहे हैं वो में six airbags देने को मि देने को मिलते हैं 10.25 इंचिस का जो इंफिटेश्मन सिस्टम में देने को मिलता है air purifier देने को मिल जाता है rear recline seats देने को मिल जाती है उसके बाद हमें बहुत ही अच्छा sound system भी देने को मिल जाता है ventilated front seats हमें इस गाड़ी में प्रवाइट की जाती है जो कि इसके comparison में काफ पार्किंग ब्रेक फिर जाए अटो होल्ड जाएगा सबसेश्टी से बात करो तो इस पर आपको अपड़ेटी दिगरी पार्किंग जो व्यू है वह देने को मिलेगा जो की पहले से ज़्यादा अपडेटेड होगा पहले से ज़्यादा एडवाश होगा और निव फीचर जो इसमें add-on किये जाएगी जो face shift के साथ हमें देखने को मिलेंगे उनके बारे में बात कर लेते हैं उनके बारे में अगर बात किये तो digital instrument cluster में देखने को मिल जाएगी इसके बारे में आपको पहले बताया ही है जो कि हम Alcazar में भी similar देखने को मिलता है उसके उसके 64 colors ambient lighting इसम मैं कर चुका हूँ front parking sensors उसको update किया जाएगा front heated seats आपको देखने को मिलेगी 20L के साथ आपको heated seats भी देखने को मिलेगी USB seat charging देखने को मिल जाएगी and logo projection आपको इसके ORVM में देखने को मिल जाएगी सिर्फ top and variants में so these were the changes जो की interior and exterior में दिये जाएगे आप बात करेंगे इसके power and engine specifications के बारे में तो petrol engine की अगर बात की जा तो petrol में हमें current की बात कर तो 1.5L का force lander natural aspirated engine देखने को मिल जाएगा जिसमें 6-speed manual and 7-speed IVT का engine option देखने को मिल जाएगा उसके बाद अगर तर्बो की बाद तर्बो हमें current में देखने को नहीं मिलता है बड़ फेसलिफ्ट में वो दिया जाएगा उसमें बात करेंगे तो 1.5L का force lander turbo charge engine देखने को मिलेगा जिसमें को 158bhp तक की maximum power देखने को म जाएगा उसमें 6-speed manual and 6-speed automatic option उसमें प्रवाइड की जाएगी तो इस बार देखने को मिलेंगे तो अब पॉइंट आता है इसका प्राइस का कि प्राइस इसमें क्या देखने को मिलेगा पहले प्राइस की अगर बात की जाए तो पहले हमें 10.84 lakh से लेकर 19.13 lakh रुपेज तक देने को मिलेगा एक शोरूम प्राइस अब बार आती है इसके लास्ट पोइड की कि लाउंच कब होगा लाउंच से पहले मेरी आप से एक रुकेस्ट है कि अगर आप यहां तक पहुंच चुकि है और इस वीडियो को यहां तक देख रहे हैं तो प्लीज इस चैनल को सब्स क्योंकि यह पहले ही बहुतार डिले हो चुकी है क्योंकि जो कम्पेटिशन है इस गाड़ी के वह काफी जारा फीचेस एड़न किये जा रहे है किये जारे है जिससे की सेल्स पर इमेक्ट भी आ रहा है तो यह जो गाड़ी है वह जैनुरी 2024 में लौज हो जाएगी So this was the video guys, hopefully आपको यह वीडियो अची लगी हो, तो मिलते हैं हमारी अगली वीडियो में